बच्चों के स्कूल खुल रहे हैं और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन्हें हेल्दी टिफ़िन खिलाएं। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ छः इंस्टेंट और हेल्दी टिफ़िन की रेसिपी, जिसे खा के बच्चे खुश हो जाएंगे और हर दिन सुबह उठ के यही पूछेंगे, मम्मा आज क्या दे रही हो टिफ़िन में।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Mini cheese uttapam बनाने के लिए एक बर्तन में हम आधा कप सूजी या रवा ले लेंगे। फिर हम इसमें दो चम्मच दही डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें एक चौथाई कप पानी डाल के इसे ऐसे मिला देंगे। हमें इसे 10 मिनट के लिए रख देना है ताकि सूजी जो है वो थोड़ी फूल जाए। तो यहाँ पे इसे कवर कर दें और 10 मिनट के लिए रख दें। तब तक आप सब्जियों को काट लें। जैसे ही 10 मिनट हो जाएगा आप इसे वापस एक बार मिक्स करें। आप चाहिए तो इसे आधे घंटा भी भिगो के रख सकते हैं। सूजी जितना ज़्यादा फूलेगा उतना ही अच्छा uttapam बनेगा। अब हम इसमें एक चौथाई कप पानी डालेंगे और इसके बाद इसे थोड़ा सा पतला कर लेंगे। अब हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच नमक और एक चौथाई छोटा चम्मच इनो डाल देंगे। कोई भी फ्लेवर वाला इनो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इनो डालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि एक्टिव हो जाए और इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारा uttapam का बैटर जो है वो बनके तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं uttapam बनाने के प्रोसेस में। तो तवे पे हम हल्का सा तेल या घी लगा लेंगे और उसे अच्छे से स्प्रेड कर दें। इसके बाद हम बैटर को मिक्स कर देंगे और इसका थोड़ा थोड़ा हिस्सा हम तवे पे डालेंगे। ध्यान रहे कि हम मिनी uttapam बना रहे हैं तो बैटर जो है वो थोड़ा ही एक ही जगह पे डालें, वो अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा ऐसे राउंड शेप में। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च। जो भी सब्जी आपके बच्चों को पसंद है आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। यहाँ पे आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, मैंने हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ डाल देंगे। ध्यान रहे कि जब बेस जो है वो अच्छे से सेट हो जाए, मतलब आधे मिनट के लिए कम से कम पक जाए, तब उसके ऊपर आप चीज़ डालें। और चीज़ डालने के बाद ना आप इसे सावधानी से पलटें। ध्यान रहे चीज़ जो है वो जैसे मेल्ट होगा चिपकने लगेगा, तो आपको इसे तुरंत वापस पलटना है। ये देखिए, तो जैसे ही चीज़ थोड़ा सा मेल्ट हो जाए हम इसे संग संग वापस पलट देंगे और उसके बाद नीचे से अच्छे से पका लेंगे। सूजी जो है वो तुरंत ही पक जाता है, तो आप टेंशन नहीं लें कि uttapam जो है वो पका रहेगा या नहीं। और चीज़ इसमें ऑप्शनल है, अगर आपको चीज़ नहीं डालना है तो चीज़ को आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये चार मिनी uttapam बना लिया है चीज़ वाला। अभी मैं आपको बिना चीज़ वाला भी बताती हूँ, तो इसमें चीज़ नहीं डालना है, बस प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च ऐसे डाल के और पका ले दोनों साइड से। तो ये हमारा uttapam जो है वो बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो आप इसे टमाटो केचप के साथ या फिर नारियल की चटनी के साथ, जो आपके बच्चों को पसंद है उसके साथ सर्व करें। और आप इसके साथ ना थोड़े से फ्रूट रख दें तो बच्चों को और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो अगर आपको केचप नहीं पसंद है तो आप उसकी जगह उनके मनपसंद की कोई भी फल ऐसे टिफ़िन में दे सकते हैं। Healthy पनीर टैको बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग बनाएंगे। तो उसके लिए एक पैन में दो चम्मच तेल गरम करें और इसमें डाल देंगे हम प्याज और टमाटर। प्याज और टमाटर को थोड़ा सा भून लेंगे। जैसे ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे इसके बाद हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। तो प्याज टमाटर को ना आपको थोड़ी देर पका लेना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। शिमला मिर्च थोड़ा कच्चा अच्छा लगता है इसलिए इसे बाद में डालें। तो यहाँ पे इन तीनों को मैंने भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे पनीर। तो 100 ग्राम पनीर को मैंने ऐसे क्रम्बल करके रखा है।
पनीर डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब या फिर ऑरिगेनो और इसके साथ ही थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दें। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसके बाद इन सबको ऐसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिए। जैसे ही पनीर पक जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ये स्टफिंग बना ली है, गैस को बंद किया मैंने और जब तक ये ठंडा हो रहा है ना तब तक हम डो बना लेते हैं टैको के लिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा लिया है और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच ड्राई फ्रूट पाउडर। तो मैंने यहाँ पे काजू बादाम को पीस लिया है, ये रेडीमेड भी मिलता है मार्केट में। इसके बाद हम इसे दूध से गूंद लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ये मलाई वाली दूध ली है। मेरे घर में जो भी दूध की मलाई बचती है ना मैं उसे निकाल के रखती हूँ और उसी से ऐसे डो बना के बच्चों के लिए पराठा बना देती हूँ। मैं इसमें नमक नहीं डालती हूँ, आप चाहिए तो नमक ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे गूंद लिया है। अब हम इसकी लोई बना के इसे रोल कर लेंगे। तो इसकी जो डो है ना वो थोड़ी स्टिफ ही बनाएं क्योंकि हमें टैको के लिए थोड़ा सा स्टिफ रोटी चाहिए। तो यहाँ पे इसे ऐसे राउंड कर ले और उसके बाद हम चलते हैं इसे रोल करने के प्रोसेस में। तो इसे रोल करने के लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे और इसके बाद इसे अंडाकार शेप में रोल करेंगे। ध्यान रहे कि हमें टैको के लिए इसे फोल्ड करना है, तो आप इसे ऐसे गोलाई में ना करें, थोड़ा सा ओवल शेप रखें। ये देखिए ऐसे। तो अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो स्टफिंग हमारी ठंडी हो चुकी है, तो हम गरम तवे पे इसे डाल देंगे और इसके बाद ऐसे पलट देंगे। अगर आपके पास बड़ा तवा है तो आप दो tacos एक साथ बना सकते हैं। तो यहाँ पे दो मैं रख देती हूँ और गैस का फ्लेम मीडियम रख के इसे सेक लेंगे। ध्यान रहे इसे एक साइड से अच्छे से पकाना है, दूसरे साइड थोड़ा कम पकाना है। तो यहाँ पे मैंने इसे सेक लिया है, ये आप देखिए। तब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और जिस साइड ज़्यादा पका हुआ है ना उसे ऊपर कर लेंगे ताकि वो ओवर कुक नहीं हो। तो गैस बंद करने के बाद ये क्या करेंगे ना कि थोड़ा सा केचप लगा देंगे। अगर आपको केचप नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और अगर आपको मेयोनीज़ पसंद है तो इसके ऊपर केचप के साथ मेयोनीज़ भी ऐड कर सकते हैं। तो केचप लगाने के बाद हम क्या करेंगे कि चीज़ की स्लाइस इसके ऊपर रख देंगे या फिर घिसा हुआ चीज़ भी आप डाल सकते हैं और इसके ऊपर हम ये फ्राई किया हुआ पनीर रख देंगे। पनीर को आप एक ही साइड रखें, दोनों साइड नहीं रखें क्योंकि हमें इसे फोल्ड करना है। ये देखिए ऐसे। तो हल्के हाथों इसे ऐसे बंद कर दें। जैसे ही चीज़ मेल्ट होगा ना ये खुद ही ऐसे चिपक जाएगा। तो अभी तक हमने इसमें तेल घी वगैरह कुछ भी नहीं लगाया है। तो यहाँ पे पहले इसे अच्छे से सेट कर दे, उसके बाद गैस ऑन करके और घी लगा के दोनों साइड से इसे सेक लेंगे। तो जैसे ही ये गर्म होगा ना घी की वजह से तो चीज़ जो है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और ये अच्छे से सेट हो जाएगा। ये देखिए, घी की जगह बटर या तेल भी लगा सकते हैं। यहाँ पे गैस का फ्लेम धीमा ही रखें और जैसे ही दोनों साइड से ये ब्राउन क्रिस्पी दिखने लगे आप गैस को बंद कर दें और इसके बाद इसे हल्का सा ठंडा करके टिफ़िन में पैक कर दें। इसके साथ आप बच्चों की मनपसंद की कोई फल दे दें या फिर कुकीज़ दे दें। तो ये रेसिपी आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।
Paneer pulao बनाने के लिए एक पैन में हम दो चम्मच तेल या घी गरम करेंगे। फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। एक हरी मिर्च चीरा लगा के डाल दें, ये ऑप्शनल है। फिर हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, गाजर डाल देंगे, थोड़ा सा हरा मटर डाल दें। इसमें से जो सब्ज़ी आपके बच्चों को नहीं पसंद है आप उसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन सबको थोड़ा सा भून लें। इसके बाद हम इसमें पनीर डाल देंगे। तो 50 ग्राम पनीर को मैंने ऐसे छोटे टुकड़ों में काटा है। पनीर डालने के बाद हम इसे ऐसे मिला देंगे और एक से डेढ़ मिनट और पका लेंगे। बस मटर पक जाना चाहिए। अगर आप फ्रोज़न मटर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेश मटर को पकने में समय लगता है। फिर हम इसमें उबला हुआ या पका हुआ चावल डाल देंगे। इसके साथ हम इसमें थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब, चिली फ्लेक्स और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। ऑर्गेनो मिक्स्ड हर्ब से ना इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बच्चों को आजकल तो आपको पता ही है कि यही सारी चीज़ें अच्छी लगती है। तो बस वही फ्लेवर जो है वो हम उसको राइस में देंगे और हेल्दी तरीके से। तो बस इसे एक मिनट के लिए आप ऐसे मीडियम फ्लेम पे भून लें और ये हमारी पाँच मिनट में ये जो राइस है वो बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए, तो है ना मज़ेदार। तब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो आप इसे लंच बॉक्स में डाल के आप चाहिए तो इसके साथ रायता दे सकते हैं अगर आपका बच्चा दही खाता है तो, नहीं तो आप इसके साथ आलू की चिप्स होममेड वाली और या फिर इसके पसंद की कोई भी फल आप इसके साथ सर्व करें। तो हफ्ते में एक दिन टिफ़िन मेनू में आप इसे ज़रूर बनाएं। सिंपल रेसिपी है और बनाना बहुत आसान है। हेल्दी sevai upma बनाने के लिए एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल गरम करें। फिर हम इसमें डाल देंगे एक हरी मिर्च चीरा लगा के, आधी छोटी चम्मच राई डाल देंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, बारीक कटा हुआ गाजर, बारीक कटा हुआ फ्रेंच बीन्स और इसके साथ हम बारीक कटा हुआ नहीं ऐसे साबुत हरा मटर डालेंगे। थोड़ा सा करी पत्ता डाल देंगे और इसे ऐसे भून लेंगे। सब्जियों को एक मिनट के लिए ऐसे पका लें। इसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पे सब्जी पक गई है, टमाटर डाल दें। टमाटर डालने के बाद नमक डाल दें ताकि ये जल्दी पक जाए। मिला दें इसे ऐसे। जैसे ही सब्जियाँ थोड़ी पक जाएगी हम इसमें डाल देंगे सेवई। तो मैं यहाँ पे पहले से रोस्टेड किया हुआ यानी भुना हुआ सेवई इस्तेमाल कर रही हूँ। आधा कप मैंने सेवई लिया है। अगर आपके पास भुना हुआ सेवई नहीं है तो आप इसे पहले सेक लें, उसके बाद इसमें ऐसे डालें। सेवई का उपमा बनाते वक्त आपको बस पानी का ध्यान रखना है। अगर पानी कम ज़्यादा हो गया ना तब ये अच्छा नहीं बनता है। तो जिस बर्तन से आप सेवई इस्तेमाल कर रहे हैं उससे दुगना पानी आपको डालना है, बस यही मेज़रमेंट है। तो आधा कप मैंने सेवई लिया था तो एक कप मैंने पानी डाला है, यानी आधा आधा कप करके दो बार। नमक हमने पहले ही डाला है तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। अब हम पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट तक पकने देंगे। पाँच से सात मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे, इसे एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे सेवई जो है वो अच्छे से बन गई है। तो हम गैस को बंद करके इसे तुरंत सर्व नहीं करेंगे, दो तीन मिनट के लिए और छोड़ दें ढक के, ताकि सेवई जो है वो थोड़ा ड्राई हो जाए। तो यहाँ पे तीन मिनट छोड़ दिया मैंने। तीन मिनट हो चुके हैं, पैन का ढक्कन हटाया मैंने और ये हमारी sevai upma जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए, जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना इसका पानी खुद ही ड्राई होते जाता है, तो बहुत ज़्यादा इसे ड्राई नहीं करें। अब हम इसे हल्का सा ठंडा करके टिफ़िन में भर देंगे।
और इसके साथ आप अपने पसंद के फल, कुकीज़, बिस्किट जो भी आपको पसंद है वो इसके साथ दे सकते हैं। इसके साथ चटनी वगैरह देने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने यहाँ पे ये अंगूर रख दिया। तो हो गया ना हेल्दी नाश्ता। तो आप इसे बच्चों को ज़रूर बना के दें। cheese sandwich बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। मैंने यहाँ पे ब्राउन ब्रेड लिया है। ब्रेड के ऊपर हम क्या करेंगे, एक चीज़ की स्लाइस रख देंगे। कोई भी चीज़ जो आपको पसंद है वो रख दे। इसके ऊपर बारीक कटा हुआ प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर रख देंगे। हरी मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि बच्चों के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे ये प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च डाल दें और इसके ऊपर हम थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल देंगे। तो एकदम पिज़्ज़ा वाला टेस्ट आएगा, बच्चों को पिज़्ज़ा बहुत पसंद आता है ना, तो बस वही हम इस सैंडविच में बनाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब, ऑरिगेनो और ये चिली फ्लेक्स डाल दिया मैंने। नमक डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चीज़ में नमक रहता है, तो अलग से नमक नहीं ऐड करें। अब हम ब्रेड के दूसरे स्लाइसेस पे केचप लगा देंगे। आप चाहिए तो केचप के साथ मेयोनीज भी मिक्स करके लगा सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपको ये सैंडविच बहुत ज़्यादा चीज़ी पसंद है तो इसके ऊपर एक चीज़ की स्लाइस और रख सकते हैं, ये ऑप्शनल है, नहीं तो आप सिर्फ सिंगल चीज़ यूज़ करें। फिर ये दूसरा ब्रेड स्लाइस इसके ऊपर रख के और बस अब हम इसे बटर लगा के टोस्ट कर लेंगे। तो है ना पाँच मिनट वाली रेसिपी। तो यहाँ पे टोस्टर में या फिर तवे के ऊपर बटर डालें और इसके बाद ब्रेड को रख के दोनों साइड से क्रिस्पी होने तक ऐसे सेक ले। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। जैसे ही ब्रेड गर्म होगा ना, चीज़ जो है वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे ब्रेड के टॉप पे भी मैंने बटर लगा दिया और उसके बाद इसे पलट देंगे। बटर जितना ज़्यादा लगाएंगे ब्रेड जो है वो उतना ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लगेगा, लेकिन ये ऑप्शनल है, आपके ऊपर है। तो ये हमारी सैंडविच जो है वो बन के तैयार हो गई है। तो हम इसे कट करके टिफ़िन में भर देंगे। हफ्ते में एक दिन आप इस cheese sandwich को बना के बच्चों को दें, उन्हें बहुत पसंद आएगा। बनाना भी आसान है और मेहनत भी नहीं है और टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे छोटे बच्चे हैं तो दो स्लाइस, नहीं तो बड़े बच्चे हैं तो आप इसे ऐसे बंद करके दे सकते हैं। और इसके साथ मैं रख देती हूँ थोड़े से मिक्स फ्रूट। तो मैंने यहाँ पे कीवी और ऑरेंज रखा है, केचप रखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हमारी cheese sandwich बन के तैयार। हेल्दी bhindi paratha बनाने के लिए एक बर्तन में एक कप गेहूं का आटा ले लेंगे। थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट पाउडर डाल देंगे और इसके बाद हम इन दोनों को मिला के दूध डाल के हम इसका एक डो बना लेंगे। तो आप चाहिए तो दूध की जगह पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि बच्चों को दूध अगर नहीं पीते हैं ना तो ये एक अच्छा तरीका है उन्हें दूध पिलाने का या खिलाने का। तो मैं तो ऐसा ही करती हूँ, जो भी मलाई वगैरह बचता है उसे ऐसे आटे में डाल के गूंद देती हूँ और इसके बाद मैं इसके पराठे बना लेती हूँ। तो डो को आप चाहिए तो 10 मिनट रख सकते हैं या फिर आप इसकी तुरंत लोई बना के पराठे बना लें। ये वाला जो पराठा है वो थोड़ा खस्ता बनेगा, मतलब क्रिस्पी बनेंगे, तो बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। मतलब सॉफ्ट सॉफ्ट पराठे ना, उन्हें तेल वाले पराठे ज़्यादा पसंद नहीं आते। अगर घी में से के ये वाला पराठा देंगे तो ऐसे जैसे क्या कहते हैं खस्ता पराठा होता है ना, थोड़े क्रंची वाले, तो उन्हें खाने में भी अच्छा लगता है, प्लस दूध और ड्राई फ्रूट की वजह से इसका टेस्ट भी अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं ट्रायंगल पराठा बना रही हूँ। तो रोल करके थोड़ा सा घी लगा दें और इसके बाद हम इसे ऐसे दूसरे साइड घी लगा के ऐसे बंद कर देंगे। फिर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के हम इसे तिकोना रोल कर लेंगे। तो घी लगाने से क्या होता है, जब आप पराठे को सेकेंगे ना तो उसकी तीनों लेयर जो है वो ऐसे दिखती है अलग अलग होती है। तो खाने में भी अच्छा लगता है, दिखने में भी अच्छा लगता है। तो नॉर्मल जैसे रोटी या चपाती बनाते हैं वैसे ही हम इसे सेक लेंगे। पराठा को सेकते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखिए और दोनों साइड घी लगा के इसे सेक ले। हाई फ्लेम पे पराठा जो है वो तुरंत जलने लगता है और लो फ्लेम पे जो है वो कड़ा हो जाता है। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखना है आपको इसे सेकने के लिए। बस इसे ऐसे पलट के दूसरे साइड भी घी लगा देती हूँ मैं। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे ही पराठा फूलना शुरू होगा ना, इसकी लेयर जो है वो आपको दिखने लगेगी। तो हमारे घर में तो नाश्ते में हमेशा ही ये तिकोना पराठा ही बनता है। पराठा अचार या फिर पराठा bhindi के साथ या फिर आलू फ्राई के साथ, ये हमारा ट्रेडिशनल नाश्ता है। तो ये हमारा पराठा जो है वो बन के तैयार है। तो इसी तरीके से सारे पराठे बना लें। अब हम बनाएंगे कुरकुरे वाले आलू bhindi. तो आलू bhindi मैं कैसे बनाती हूँ अपने बच्चों के लिए वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो उसके लिए तेल गरम करके जीरा डाला मैंने, हरी मिर्च डाला और उसके साथ ये दो कटे हुए आलू डाले। आलू के टुकड़े मैंने छोटे रखे हैं, गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। लहसुन वगैरह कुछ भी नहीं डालते, बस जीरा और हरी मिर्च। इसके बाद हम इसमें bhindi डाल देंगे, bhindi को भी बारीक काटें और इसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम रखें और इसे ऐसे थोड़ा सा पक जाने दें। नमक लास्ट में डालना है, ध्यान रखें। जैसे ये थोड़ा सा पक जाए हल्दी डालें और इसे मिला दें। नमक शुरुआत में डालेंगे ना तो bhindi जो है वो सॉफ्ट हो जाएगी, तो नमक जब bhindi पक जाए उसके बाद ही डालना है। तो यहाँ पे हमारा bhindi और आलू जो है वो पहले से ज़्यादा पक गया है, ये देखिए। bhindi को आपको मीडियम या फिर हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अब हम इसके ऊपर नमक डाल देंगे और नमक डालने के बाद इसे ऐसे हाई फ्लेम पे टॉस कर लेंगे। इससे क्या होगा, bhindi और आलू जो है वो दोनों ही तुरंत क्रिस्पी हो जाएंगे। तो ये हमारी आलू bhindi जो है वो बन के तैयार है। बहुत जल्दी बनती है, मतलब 10 मिनट लगते हैं ऐसे bhindi बनाने में। गैस बंद करने से पहले आप इसे चेक कर लें और इसके बाद क्या करें ना, गैस बंद करने के बाद पैन को थोड़ा टेढ़ा करके कहीं रख दे तो जो एक्स्ट्रा तेल है ना वो साइड में ऐसे निकल जाता है, तो एक्स्ट्रा तेल भी आपके bhindi में नहीं जाएगा। तो ये हमारा कुरकुरा आलू bhindi जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए, बच्चों को ऐसे आलू bhindi बहुत पसंद आते हैं और इसके साथ ये घी वाले पराठे, तो इसका कॉम्बिनेशन तो एकदम ज़बरदस्त है। तो हफ्ते में एक दिन तो रोटी भी जानी चाहिए ना, मतलब हमेशा सैंडविच पास्ता ये सब नहीं होना चाहिए। एक दिन तो रूटीन में ऐसा होना चाहिए कि जहाँ पे आप उसे पराठे दें। तो ये हमारा सुपर हेल्दी नाश्ता जो है वो बन के तैयार है। आप इसके साथ बच्चों के मनपसंद का फ्रूट रख सकते हैं टिफ़िन में। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की हेल्दी रेसिपीज़ आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो यूज़फुल लगा तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें और इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।